हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे वर्टिकल बड प्लांटिंग सिस्टम के बारे में, यानी कि जो गन्ने की खड़ी गुल्लियाँ लगाई जाती हैं वो कैसे लगाई जाती हैं, कौन-कौन से आपको जो है फ़ायदे देखने को मिलेंगे, इसके साथ साथ किस समय जो है आप वर्टिकल प्लांटिंग कर सकते हैं, इसमें दूरी क्या रखी जाती है, कितना बीज पड़ता है और कैसे बोया जाता है, इसके बारे में आपको संपूर्ण जानकारी मिलेगी। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करना जो है मत भूलें। किसान भाइयों, वर्टिकल बड प्लांटिंग की जो खोज की थी इस मेथड की, वो हमारे डॉक्टर अवतार सिंह जो कि पंजाब के फगवाड़ा के रहने वाले हैं, इन्होंने सर्वप्रथम जो है वर्टिकल बड प्लांटिंग से गन्ना जो है लगाया था और आज भी वो जो है इस विधि से गन्ने को लगा रहे हैं और काफ़ी अच्छा जो है गन्ने का उत्पादन ले रहे हैं। इसीलिए डॉक्टर अवतार सिंह को जो है इस विधि का जनक बोला जाता है। और इसके बाद में जो यूपी में इस विधि से गन्ने को लगाया गया था वो किसान भाइयों दलजिंदर सिंह सहोता के द्वारा लगाया गया था, जो भी अच्छा जो है गन्ने का उत्पादन इस विधि से ले रहे हैं। अगर बात करें कि वर्टिकल बड प्लांटिंग को कैसे लगाया जाता है, तो इसके लिए किसान भाइयों आपको करना क्या होगा, अपने खेत को तकरीबन दो से तीन बार जो है अच्छे से उसकी जुताई कर लेनी है। और किसान भाइयों जुताई करने से पहले जो है आपको तकरीबन पंद्रह दिन पहले आपको उसमें अच्छे से जो आपको एफ I am यानी कि जो फार्म यार्ड मैन्योर जिसको कि हम लोग गोबर की खाद बोल-, बोलते हैं, उसको जो है आपको अच्छे से अपने खेत में बिखेर देना है, जिससे कि आपके खेत में अच्छा कार्बन की मात्रा हो जाए। और उसके बाद में आपको तकरीबन दो से तीन जुताई जब आप कर दें तो आखिरी जुताई में जो है आपको जो भी खाद डालनी है डीएपी वगैरह, वो आप अपने खेत में डाल सकते हैं। इसके बाद में करना क्या है कि आपको किसान भाइयों चौड़े चौड़े जो है बेड बनाने हैं, जैसे कि आप ये वीडियो में देख पा रहे होंगे। इस तरह से जो है आपको गन्ने के किसान भाइयों जिस पे आपको गन्ना बोना है वो आपको बेड बनाने हैं। आपको इसमें किसान भाइयों जैसे हम लोग दूसरे कूण बनाते हैं उस तरीके से, उस तरीके से जो है आपको इसमें कुछ नहीं करना है, खाली आपको सिंपल बेड बना देने हैं। तकरीबन साढ़े चार फीट के जो है आपको बेड बनाने हैं, यानी कि जो उसकी बेडों की चौड़ाई हो वो साढ़े चार फीट की हो, जैसे कि आप ये वीडियो में देख पा रहे होंगे। और जब किसान भाइयों आप दो बेड बनाएंगे, दोनों बेडों के जो बीच में किसान भाइयों एक नाली बनेगी, उस नाली में जो है आपको किसान भाइयों पानी लगा देना है। पानी लगाने के बाद में जब किसान भाइयों उसकी जो सीलन है पानी की, जहाँ किसान भाइयों ख़त्म हो बिल्कुल किसान भाइयों किनारे पे, वहाँ पे जो है आपको वर्टिकल बड प्लांटिंग कर देना है। यानी कि जो हम लोग गन्ने की खड़ी गुल्लियाँ लगाएंगे वो आपको जहाँ पे किसान सीलन है वहाँ जहाँ ख़त्म होती सीलन वहाँ पे ही जो है आपको लगा देने हैं किनारे पे, यानी कि बीच में किसान भाइयों आपको गन्ना नहीं बोना है। जो बेड का किनारे हैं वहाँ पे जो है आपको वर्टिकल बड प्लांटिंग के सामने कर देनी है, यानी गन्ने की जो जो खड़ी गुल्ली है वो आपको लगा देनी है।
इस समय के समय जो गन्ने की कटाई भी की जाती है वो कुछ इस तरह से की जाती है कि खाली एक एक आँख के जो है गन्ने के टुकड़े काटे जाते हैं। और जब आप गन्ने के टुकड़ों की कटाई करें तो उसमें जो गन्ने का के समय जो ऊपर वाला पोर्शन है वो आप अधिक रखें और जो नीचे वाला पोर्शन है वो आपको कम रख-, रखना, जिससे कि जो फूड स्टॉक है वो गन्ने के ऊपर होगा। तो किसान में कोई भी चीज़ है आप जानते होंगे कि ऊपर से नीचे की ओर आती है ग्रेविटी कारण। जब उसका फूड स्टॉक ऊपर होगा तो बहुत ही अच्छे से उसको मिलेगा, काफ़ी लंबे समय तक मिलेगा। जब इनिशियल स्टेज में उसको भोजन अच्छा मिलेगा तो आपकी जो बड है वो अच्छी जमेगी, अच्छा टिलरिंग करेगी और अच्छा किसान भाइयों उसका जो कल्ला भी निकलेगा मोटा निकलेगा, क्योंकि उसको इनिशियल स्टेज में जो हमारा भोजन लेता है बड, वो किसान भाइयों गन्ने की जो, अ, अंदर जो मटेरियल होता है फूड स्टॉक उसी से लेता है। जब उसकी जड़ें डेवलप होती हैं उसके बाद में ही जो है ज़मीन से भोजन लेना वो स्टार्ट करता है। जब उसको शुरुआत से ही अच्छा भोजन मिलेगा तो आपका जो पौधा है शुरुआत से ही अच्छा चलेगा, जिसके कि समय बाद में उत्पादन देने की क्षमता भी बहुत ही अच्छी हो जाती है। तो आपको इस तरह से जो है बड़ की यानी कि ऊपर से ज़्यादा काटना है, नीचे से कम काटना है। जब आप इसको किनारे पे किसान भाइयों बोएँ तो जो जहाँ तक बड़ है खाली आपको वहीं तक ज़मीन के अंदर गाड़ना है। उसके बाद में जो ऊपर वाला पोर्शन है आपको बढ़ के वो ऐसे ही हवा में रहने देना, जैसा कि आप ये वीडियो में देख पा, देख पा रहे होंगे। यानी कि आपको खाली बड़ तक ही जो है गन्ने को ज़मीन के अंदर दबाना है और ऊपर वाला पोर्शन जो है आपको ऐसे ही हवा में रहने देना है। इस ढंग से जो है आप वर्टिकल प्लांटिंग अगर करेंगे तो आपका जमाव भी जो है बहुत ही अच्छा आएगा। इसके बारे में हम लोग बात करते हैं कि आपको दूरी कितनी रखनी है। किसान भाइयों, जो आपने बेड बनाने हैं वो आपको साढ़े चार फीट पे या पाँच फीट पे या छः फीट पे भी बना सकते हैं, वो आपके अकॉर्डिंग है, आपके एरिए के अकॉर्डिंग। अगर आपको सहफसली लेनी है तो तकरीबन आप पाँच फीट पे बनाएं, कम से कम आप जो है चार से साढ़े चार फीट की दूरी आप बेडों की चौड़ाई अच्छा जो है अवश्य रखें, इसमें आपको उत्पादन अच्छा देखने को मिलेगा। यानी कि जो बड की दूरी है वो आपको, यानी कि जो बेड हम लोगों ने बनाए हैं उसकी जो चौड़ाई है वो आपको जैसा जो है तकरीबन साढ़े चार फीट रखनी है। और जो आँख से आँख की दूरी है यानी पौधे से पौधे की जो दूरी है वो आपको दो फीट रखनी है। यानी कि च-, साढ़े चार बाई दो पे आपको इस तरीके से गन्ने की बुआई कर देना है और काफ़ी अच्छा के सामने इस विधि से जो है गन्ने का जमाव भी आता है। अब बात करते हैं कि आपको किस समय जो है वर्टिकल बड प्लांटिंग करनी चाहिए। किसान भाई, सबसे अच्छा जो इसका बड प्लांटिंग का समय रहता है वो हमारा सितंबर से अक्टूबर आखिरी तक का रहता है। यानी कि अगर आप सितंबर से लेकर के आखिरी अक्टूबर के बीच में अगर आप वर्टिकल बड प्लांटिंग कर देंगे तो आपका जो उत्पादन है किसानों में बहुत ही अच्छा आएगा और आपका जमाव भी अच्छा आएगा और टिलरिंग भी अच्छी आएगी। इसके बाद में अगर जितना आप किसानियों लेट करते जाएंगे बुआई, उतना जो है आपका उत्पादन कम होता जाएगा, उतनी आपकी जो है टिलरिंग भी कम होती जाएगी और उतना ही आपका जमाव किसान भाइयों कम होता जाएगा। यानी कि इसका सही जो समय अगर आपको बोना चाहिए तो वो किसान भाइयों सितंबर और अक्टूबर के बीच का ही सबसे अच्छा जो है इसका समय रहता है।
इसके बारे में अगर बात करें किसान भाइयों कि आपका जो है कितना इसमें बीज लगेगा, तो किसान भाइयों अगर आप साढ़े चार बाई दो पे अगर गन्ने को बोएँगे तो उस हिसाब से तकरीबन आपकी पाँच हज़ार बड जो हैं एक एकड़ में लगेंगी, यानी कि पाँच हज़ार गन्ने के जो टुकड़े हैं वो किसान भाइयों आपके एक एकड़ की रोपाई के लिए पर्याप्त रहते हैं। और यदि किसान भाइयों हम लोग क्विंटल से जाने तो तकरीबन आपका वही तीन से चार क्विंटल जो बीज है, अगर आपका घनी पोरी का गन्ना है तो तकरीबन तीन से चार क्विंटल गन्ना लगेगा। अगर आपका लंबी पोरी का गन्ना है तो तकरीबन आपका किसान भाइयों पाँच से छः क्विंटल जो बीज है वो आपका एक एकड़ के लिए किसान भाइयों पर्याप्त रहता है। इसके बारे में हम लोग बात करते हैं कि आपको कौन से फ़ायदे देखने को मिलेंगे अगर आप वर्टिकल बड से गन्ने को लगाते हैं। इसमें सबसे बड़ा फ़ायदा तो आपको ये देखने को मिलेगा कि इससे आपके गन्ने की टिलरिंग काफ़ी अधिक होगी, यानी कि ब्यात आपका जो गन्ना है वो आपका नॉर्मल विधि से काफ़ी अधिक करेगा अगर आप वर्टिकल बड से गन्ने को लगाते हैं। दूसरा फ़ायदा आपको ये मिलेगा कि इसमें पानी की बचत होती है, क्योंकि आपको पूरे खेत में फ्लड इरिगेशन नहीं करना होता है। खाली जो आपने नालियाँ बनाई हैं उन्हीं में आपको पानी लगाना है। जब आप पा, पानी जो है नालियों के माध्यम से लगाएंगे तो किसानों जो गन्ना का जो तना है उसके संपर्क में सीधा पानी नहीं आएगा, जिससे कि आपके जो रोग हैं यानी कि जो फंगस से रोग लगते हैं वो भी काफ़ी कम हो जाते हैं, क्योंकि सीधा जो पानी के संपर्क में गन्ने का तना नहीं आता है। जब हमारा गन्ना ऊपर बेड के ऊपर बोया होगा किनारों पे तो उसको खाली के समय पानी की सीलन जो है वही मिलेगी, पानी सीधा नहीं मिलेगा, तो इससे आप गन्ने में रोग भी काफ़ी कम हो जाते हैं। इसके बाद में जो इसका तीसरा फ़ायदा ये मिलता है कि आप इसमें सहफसली जो है बहुत ही अच्छे से ले सकते हैं, यानी कि जो आपके बीच में बेड हैं उस पे जो है आप किसी भी प्रकार की सब्जी को भी लगा सकते हैं। काफ़ी अच्छी जो है आप इसमें सहफसली जो है साल भर किसान भाइयों ले सकते हैं। इसके बारे में चौथा फ़ायदा इसमें किसान भाइयों ये मिलता है कि आप इसमें अगर आपको कोई भी इंटरकल्चर ऑपरेशन करना है, यानी अगर आपको गुड़ाई करनी है, खाद देनी है, स्प्रे करनी है, तो बहुत ही किसान भाइयों आसान हो जाता है, क्योंकि आपको पूरे खेत के हिसाब से इसमें खाद और दवाइयाँ नहीं छिड़कनी है। खाली किसान भाइयों आपको जितनी पौधे की संख्या है उसी के आधार पे जो है आपको खाद और किसान भाइयों कीटनाशक जो है गन्ने में लगाने हैं, क्योंकि आपको खाली पौधे के ऊपर ही खाली स्प्रे करनी है, पूरे खेत में स्प्रे नहीं करनी है। पौधे पे ही आपको खाली किसान भाइयों जहाँ जड़ क्षेत्र है वहीं आपको इसमें खाद डालना है। अब बात करते हैं कि इसका जो उत्पादन है वो आप कितना ले सकते हैं। तो तकरीबन किसान भाई अगर आप साढ़े चार बाई दो पे गन्ने को अगर लगाएंगे तो उस हिसाब से आपके तकरीबन पाँच हज़ार जो बड़ हैं वो आपकी लगती हैं। यानी कि अगर मान के चलिए आपकी पैंतालीस सौ बड़ भी अगर गन्ने की जमती हैं पूरे खेत में, तो एक बड़ से अगर आप नॉर्मल दस गन्ने भी तैयार कर लेते हैं, क्योंकि इस विधि में जो है कल्ले बहुत ही अधिक निकलते हैं, तो उस हिसाब से अगर मान के चलिए आपने आपके दस गन्ने भी आखिरी तक बनते हैं, तो उस हिसाब से अगर आप पैंतालीस सौ से मल्टीप्लाई करेंगे दस से, तो किसान में तकरीबन आपके पैंतालीस हज़ार गन्ने मिलेंगे आपको एक एकड़ में। पैंतालीस हज़ार जो गन्ने हैं, अगर मान के चलिए एक गन्ने का वजन अगर एक किलो भी आता है तो उस हिसाब से आपका एक एकड़ का जो उत्पादन है साढ़े चार सौ जो किसान साढ़े चार सौ क्विंटल जो है वो आपका एक एकड़ का किसानियों आता है।
वहीं अगर गन्ने का अगर आप अच्छे से मेहनत कर लेंगे तो आपको जो है गन्ने तकरीबन डेढ़ किलो के, दो किलो के और ढाई किलो के गन्ने भी जो हैं आप इसमें तैयार कर सकते हैं, क्योंकि इसमें जो स्पेस है गन्ने का बहुत ही अच्छा होता है, जिससे गन्ने की मोटाई लंबाई भी काफ़ी अच्छी आती है। तो यदि किसान डेढ़ किलो तक गन्ने का अगर आप वजन कर लेते हैं तो तकरीबन आपका जो उत्पादन है किसानियों छः सौ से साढ़े छः सौ क्विंटल आप जो है बहुत आसानी से ले सकते हैं। यानी कि अगर आप किसानियों अच्छी मेहनत कर लेंगे गन्ने का तो आपका जो उत्पादन है वो इस विधि में सात सौ से आठ सौ क्विंटल भी संभव है। अगर आप नॉर्मल रख रखाव करते हैं खेत का, तब भी जो आपका उत्पादन है वो 400 से 500 क्विंटल आपको इसमें ले सकते हैं। और ख़र्चा भी किसान इसमें बहुत कम आता है, क्योंकि आपको ना तो पूरे खेत में पानी लगाना है, ना ही पूरे खेत में आपको स्प्रे करनी है और ना ही पूरे खेत में आपको खाद डालनी है। आप जो गन्ने की गुड़ाई है वो भी आपको खाली किसान जो कूण है गन्ने के, जो हम आपने जो गन्ना जिसमें लगाया है खाली वही किसान भाइयों आपको साफ़ करने हैं। बीच में जो बेड है वहाँ पे जो है आपको हर्बिसाइड आप डाल के घास को किसान नियंत्रण में कर सकते हैं। जब किसान पानी पूरे खेत में नहीं लगेगा तो आपके बेडों पे घास जो है वो भी काफ़ी कम जो है पनपेगी। तो ये कुछ फ़ायदे हैं। और इस विधि से किसान अब अगर आप गन्ने को बोने जा भी रहे हैं तो आप पहले साल थोड़ा कम मात्रा में गन्ने को बोने का प्रयास करें, यानी कि तकरीबन एक बीघा या दो बीघे लगा के आप जो है पहले इसको ट्रायल करें। अगर आपको इसका रिजल्ट अच्छा मिले तो आप जो है अगले साल इसको बढ़ा के अपने खेतों में लगा सकते हैं। तो ये थी कुछ जानकारी। अगर आपको पसंद आई हो तो कृपया हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करना जो है मत भूलिएगा। धन्यवाद।